So guys welcome to new video और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Amazon seller support team को कांटेक्ट कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरी चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ मेरी चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और उस बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए, क्योंकि मैं जब भी अपनी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगी। सो गाइस बात करते हैं Amazon seller support team को कॉन्टैक्ट करने की, तो बहुत ही ईजी मेथड है उनको कॉन्टैक्ट करने के लिए। और एक चीज़ बता दूं गाइस, आपको जो amazon में जो कॉलिंग टाइमिंग्स है, जो आप कॉल करोगे वो फ्लक्चुएट होता रहता है ड्यू टू पेंडेमिक प्रॉब्लम। उसमें आपको कभी 10 बजे से लेके 2 बजे तक का भी मिलेगा या फिर 9 बजे से लेके 4 बजे तक का मिलेगा। मेक श्योर कि आप उसी टाइम में कॉल कर रहे हो। अगर आप उसके बाद कॉल करने की ट्राई करोगे तो वो कॉल नहीं लगेगा या फिर उस बटन को एक्टिवेट ही नहीं होगा, मतलब जो कॉल मी now का बटन रहता है वो एक्टिवेट ही नहीं होगा। आप टाइमिंग के अंडर कॉल करते हो तो वो बटन एक्टिवेट हो जाएगा। सो गाइस अगर आपको ई कॉमर्स के रिलेटेड और भी ज़्यादा अपडेट्स चाहिए या फिर अप टू डेट रहना चाहते हो तो आप हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा या फिर यहाँ पे नाम शो हो जाएगा। सो गाइस और एक चीज़ बता दूं, आज हम दो डिवाइस में देखेंगे, एक तो डेस्कटॉप डिवाइस में देखेंगे और एक तो मोबाइल डिवाइस में देखेंगे। मोबाइल डिवाइस में आप कैसे कॉल कर सकते हो सेलर सेंट्रल के थ्रू और डेस्कटॉप में आप कैसे कॉल कर सकते हो। तो चलिए अपनी कंप्यूटर स्क्रीन, फिर हम चलेंगे अपने मोबाइल के व्यू पे।
सो गाइस हम आ चुके हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि Amazon seller support team को कांटेक्ट कैसे करते हैं। सो गाइस हम चले जाएंगे हमारी amazon के पैनल में। सो गाइस मैं आ चुका हूँ हमारे amazon के पैनल में। आप जैसे ही यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हेल्प का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आपको कुछ ऐसा शो होएगा, रिकमेंड फॉर you. आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना और आप यहाँ पे देखोगे नीड मोर हेल्प करके और रहेगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है गेट सपोर्ट पे। जैसे आप गेट सपोर्ट पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, सेलिंग ऑन amazon या फिर एडवर्टाइजिंग एंड स्टोर्स। अगर आपको एडवर्टाइजिंग या फिर स्टोर्स के रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, बट हमें कस्टमर केयर से बात करनी है तो हम यहाँ से क्लिक करेंगे, मतलब सेलर सपोर्ट टीम से बात करनी है तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेलिंग ऑन amazon. तो मैं जैसे ही ये क्लिक करता हूँ यहाँ पे डिस्क्राइब your issue करके आ रहा है, मतलब आपको अपना इशू डिस्क्राइब करना है। सपोज़ मेरा इशू है, चलो मैं सपोज़ लिख लेता हूँ कि मेरा पिकअप नहीं हुआ है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ पिकअप not done. जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पिकअप not done yet, तो मैं यहाँ पे यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा यहाँ पे आएगा कंफर्म your issue. मैं आपको एक सिंपल सजेशन देना चाहूँगा, आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए my issue is not listed. Simply जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, अकाउंट रिलेटेड है या प्रोडक्ट की लिस्टिंग के रिलेटेड है। अगर आपका इशू कोई प्रोडक्ट की लिस्टिंग के रिलेटेड हो रहा है क्या, मतलब आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है उस चीज़ पर, तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्टिंग सेलेक्ट कर सकते हो। मेरा पिकअप not done yet है तो फिर मैं अकाउंट के लिए जाऊँगा, तो मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देता हूँ अकाउंट रिलेटेड। आप जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेंगे, एक है चैटिंग का, दूसरा है फ़ोन का और तीसरा है ईमेल का। आप यहाँ पे सिंपली फ़ोन पे क्लिक कर दीजिए। आप जैसे फ़ोन पे क्लिक करोगे आपको amazon कुछ बता रहा है, चीज़ बोलना चाहता है, कि उन्होंने मतलब उन लोग के सिस्टम में बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं तो वो हायर वेट हो सकता है, मतलब आपको वेटिंग ज़्यादा करना पड़ेगा उस चीज़ पे। यहाँ पे लिखा हुआ है we are currently experiencing higher than normal waits, मतलब आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा इस चीज़ पे। आप यहाँ पे अपना नंबर डाल दीजिए, मैं से जैसे कि नंबर डाल देता हूँ एग्जाम्पल के लिए। जैसे आप अपना यहाँ पे नंबर डाल देते हो, आपको यहाँ पे डालना है अर्जेंट इशू है तो आप यहाँ पे अर्जेंट इशू पे क्लिक कर सकते हो, अगर नहीं है तो आप रहने दे सकते हो। तो यहाँ पे देखो कॉलिंग कॉलिंग टाइम, जैसे कि मैंने आगे वीडियो में बताया, कॉलिंग टाइम इसमें फ्लक्चुएट होता रहता है, मतलब 10 बजे से लेके 2 बजे तक का भी हो सकता है, 9 बजे से लेके 4 बजे तक का भी हो सकता है। अभी देख लेते हैं कि करंट टाइम क्या है। वाई पे क्लिक करोगे यहाँ पे दिखा है Monday to Friday 10 A M to two P M, मतलब 10 बजे से लेके 2 बजे तक आप कॉल कर सकते हो, उसके बाद आपका कॉल नहीं लगेगा और उसके बाद आपको नेक्स्ट डे कॉल करना पड़ेगा। सो गाइस चलिए अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, मोबाइल की स्क्रीन में से देख लेते हैं कि आप मोबाइल के थ्रू कैसे कॉल कर सकते हो। तो चलिए अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे।
होप सो गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरी चैनल को। तो चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।